हेलो, Unique education के ऑनलाइन सेंटर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिस तरीके से क्वेश्चंस पैटर्न बदल रहे हैं और जिस तरह से नए नए क्वेश्चंस आ रहे हैं, वैसे ही हमने 10 क्वेश्चन का एक सेट बनाया है जो कि केवल मौर्य वंश से संबंधित है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकते हैं। अतः आप पूरे कॉन्फिडेंस से इसका टेस्ट लगाएँ और देखें आप कितना सही कर पा रहे हैं। कोशिश करिए कि आप 9 से 10 के बीच में सही करें। अगर इतना सही हो रहा है तो आपकी तैयारी हिस्ट्री में मौर्य वंश या फिर प्राचीन इतिहास में बहुत अच्छी मानी जाएगी। चलिए फिर टेस्ट शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन आप ध्यान से देखें और बताइए आंसर क्या होगा। क्वेश्चन देखें, सोचें, फिर हम आंसर बताएंगे। आप आंसर मैच कराइएगा अपने आंसर से। चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? भट्ट स्वामी, विष्णुगुप्त, राजशेखर, विशाखदत्त। सोचें। चलिए आप आंसर सोच लिए होंगे, हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर आंसर बी सही होगा, विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त का नाम ही चाणक्य था। चाणक्य का नाम विष्णुगुप्त था और इसके साथ उनका एक नाम और था, आप जानते होंगे, उनका एक और नाम था कौटिल्य। कौटिल्य, विष्णुगुप्त और चाणक्य, तीन नाम थे इनका। और एक चीज़ आप जानते रहिएगा, अगर ये जो हम जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो ये भारत है, ये जम्मू कश्मीर वाला पार्ट है ऊपर वाला, इधर पाकिस्तान मिलेगा। आप जानते हो पाकिस्तान में तक्षशिला नामक स्थान पर एक विद्यालय था, तक्षशिला विद्यालय, जो कि विश्वविद्यालय था, जो कि भारत का सबसे प्राचीनतम विश्वविद्यालय गिना जाता है। और इसी विद्यालय में ये अध्यापक थे विष्णुगुप्त। और इनको पता चला कि सिकंदर यूनान से बड़ी सेना लेकर भारत आकर विजय के उपलक्ष्य में आ रहा है। तो इन्होंने अपने अगल बगल के राजाओं को ये बात बोली, तो वो लोग इनका मजाक उड़ाए और उन्होंने कहा कि हम लोग अध्यापक हैं, हम या फिर हम लोग छोटे राजा हैं, हमें इनसे कुछ मतलब नहीं है, वो आ रहा है अपना विजय करे जाए। तो ये भारत की रक्षा करना चाहते थे, इसलिए ये उस समय पता किए कि इस समय सबसे बड़ा राजा कौन है। तो इनको पता चला कि मगध, मतलब बिहार, वर्तमान बिहार में मगध है। उन्होंने पता किया कि बिहार में मगध में जो सबसे बड़ा राजा है वो है घनानंद, जो कि नंदवंश में आता है। तो नंदवंश के शासक घनानंद के पास ये जाते हैं, वो अपनी बात बोलते हैं। तो घनानंद ने इनकी बेइज्जती की और इनकी बातें नहीं सुनी, तो ये उसी समय प्रण करते हैं कि मैं इनके साम्राज्य का नाश कर दूंगा। और उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को, जो कि एक बालक था, उसको लेकर, वो कि गुलाम था, उसको ले जाकर उसकी शिक्षा दीक्षा की और उसको तैयार किए तक्षशिला में। और उस, उस वही चंद्रगुप्त और चाणक्य, चाणक्य की मदद से चंद्रगुप्त ने मगध को, मगध को जीता। और मगध को जीतने के बाद चंद्रगुप्त ने सिकंदर के सेनापति को भी हराया और उसकी बेटी से शादी भी किया। तो कई काम यहाँ पर हुए हैं जो कि विष्णुगुप्त से ही संबंधित हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और विष्णुगुप्त ने लिखा था अर्थशास्त्र, तो आप जानते होंगे, जिसमें मौर्य वंश का इतिहास भी मिलता है, जनरली आप जानते हो। बाकी अन्य लेखकों के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, ये भी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा देख लेते हैं इनके बारे में। वहाँ ऑप्शन में विकास दत्त, विशाख दत्त था, तो थोड़ा सा इनके बारे में भी आप जान लो। यहाँ पर आप देखो, विशाख दत्त गुप्तकालीन विभूति थे, मतलब नाटककार थे। इनकी रचना है मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम। और मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन संबंधित बहुत सारी घटनाओं का उल्लेख किया है। और देवी चंद्रगुप्तम जो था, इसमें रामगुप्त के बारे में वर्णन किया गया है। यहाँ देखें आप, मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन संबंधित घटनाओं का उल्लेख मिलता है। जबकि थोड़ा सा ऊपर देखें आप कि देवी चंद्रगुप्तम में गुप्तवंशी शासक रामगुप्त के बारे में, रामगुप्त जो है चंद्रगुप्त द्वितीय का बड़ा भाई था, सूचनाएं मिलती हैं। यह नाटक अपने में ही मूल रूप में मिलता है, तो नाट्य दर्पण से प्राप्त होते हैं। बहुत सारी जानकारी है यहाँ पर जो कि वीर रस प्रधान है, इसको जानते रहिए। थोड़ा सा हम राजशेखर के बारे में जान लेते हैं। राजशेखर काव्यशास्त्र के पंडित थे। गुर्जर वंशी नरेश महेंद्रपाल प्रथम उनके बेटे महिपाल उनके गुरु थे और उनके पूर्वज प्रख्यात पंडित और साहित्य मनीषी थे। काव्य मीमांसा उनकी प्रसिद्ध रचना है। समूचे संस्कृत साहित्य में कुंतक और राजशेखर ही दो ऐसे आचार्य हैं जो संस्कृत पंडितों में मानस उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कि रसवादी या फिर अलंकारवादी। मतलब कहने का ये है कि काव्य मीमांसा की ये रचनाकार हैं, ये आप जानते रहिएगा, इसलिए वहाँ ऑप्शन में दिया गया था, थोड़ा आप जानते रहेंगे इसको। तो यहाँ चाणक्य के साथ साथ अन्य लोगों के बारे में जानकारी मिल गई। यहाँ पर आंसर जो था, जो सही था वो था ऑप्शन बी विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त के अन्य नाम थे चाणक्य और कौटिल्य, हमने बता दिया। चंद्रगुप्त मौर्य से ये संबंधित है, ये भी आप जानते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आशा करते हैं आपका जरूर सही हुआ होगा। अगला क्वेश्चन देखें, काफ़ी अच्छा और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस तु, किसकी तुलना मैकियावली के प्रिंस से की जाती है? ध्यान रखिएगा, मैकियावली की पुस्तक प्रिंस से किसकी तुलना की जाती है? कालिदास का मालविकाग्निमित्रम, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, वात्सायन का कामसूत्र, तिरुवल्लुवर का तिरुक्कुरल। सोचें। चलिए आंसर बता दें हम आपको, यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। जिस तरीके से कौटिल्य ने, मतलब विष्णुगुप्त ने, मतलब चाणक्य ने अपने अर्थशास्त्र में मौर्य प्रशासन और राजव्यवस्था के बारे में अच्छे से बताया है, उसी तरह एक अंग्रेजी लेखक हैं मैकियावली, इन्होंने अपनी पुस्तक द प्रिंस में भी ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें प्रशासन से संबंधित चीज़ें बताई गई हैं। तो जब भारत की किसी कोई चीज़, कोई ग्रंथ, कोई वस्तु जब किसी विदेश से मिलता है तो उसका कंपेयर उससे किया जाता है। तो ये जनरल चीज़ें आप जानते होंगे, जैसे भारत का बोस्टन, उत्तर का मैनचेस्टर, ये सब चीज़ें आप पढ़ते होंगे तो किसी दूसरे देश से तुलना करते हैं। जैसे भारत, जैसे लौह पुरुष, जैसे भारत का जैसे भारत का बिस्मार्क, बिस्मार्क क्या थे, जर्मनी में थे, उन्होंने जर्मनी का एकीकरण किया था। वैसे भारत में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत का एकीकरण किया था, इसलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। तो ऐसे ही कंपेयर किया जाता है। तो यहाँ पर आंसर कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है मैकियावली के द प्रिंस से मेल खाती है, तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी जा चुका है, इसलिए ध्यान रखिएगा। बाकी अन्य चीज़ें आपको ये याद रखना है, कालिदास की जो पुस्तक है मालविकाग्निमित्रम है, ये आप याद रखेंगे। वात्सायन का ये जो कामसूत्र पुस्तक लिखी गई इसको वात्सायन ने लिखा है, और जो तिरुक्कल पुस्तक लिखी गई इसको तिरुवल्लुवर जो कि दक्षिण भारतीय लेखक थे इन्होंने लिखा है। तो ये याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चन आते हैं किसको किसने लिखा है। तो ये चारों जो ऑप्शंस दिए हैं सब सही हैं, मतलब पुस्तक के रूप में, लेकिन जो क्वेश्चन के रूप में जो क्वेश्चन का आंसर होगा वो ऑप्शन दूसरा सही होगा। कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो है मैकियावली के द प्रिंस से मेल खाती है, मतलब जो चीज़ें उसमें बताई गई वही चीज़ कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में बताया है। जनरली हम जो समझाना चाहते हैं आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, आशा करते हैं कि आपका सही हुआ होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। वह कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी? अशोक, अजातशत्रु, कनिष्क, सिमुक। सोचिए। चलिए आंसर बता दें हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, अशोक। दरअसल चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो मौर्य वंश का संस्थापक था, उसके बेटे का नाम था बिंदुसार। अब बिंदुसार की जब बिंदुसार के अंत अवस्था आती है, जब वो सोचता है कि अपने राजगद्दी सौंप दे अपने बच्चों में, तो माना जाता है कि उस समय उसके 101 बच्चे थे, जिनमें सबसे बड़ा सिमुक था जो कि यहाँ नाम सॉरी सुसीम था जो कि यहाँ नाम दिया गया है, जो सबसे छोटा था वो तिष्य था, और अशोक दूसरे नंबर पे था। तो अशोक ज़्यादा होनहार, ज़्यादा योग्य था, लेकिन राज्य के नियम के हिसाब से बड़े बेटे को राजा बनना था, इसलिए लोग सुसीम को बनाना, लेकिन इसलिए राज्य के नियम से सुसीम को राजा बनना था, लेकिन जनता चाहती थी कि अशोक राजा बने क्योंकि अशोक ज़्यादा योग्य था। तो इसी मतभेद में अशोक ने क्या किया, कटार उठा ली और अपने सभी भाइयों की हत्या कर दी और उसने गद्दी हथिया लिया। तो ये पूछा जाता है कि कौन सा शासक अपने सौ भाइयों की हत्या करके गद्दी को प्राप्त किया था, तो वो अशोक था। अब कितना सही है कितना गलत ये तो इतिहासकार जाने, लेकिन आप इतना जानते रहिएगा कि अशोक मौर्य वंश का तीसरा राजा था। पहला चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा बिंदुसार, तीसरा अशोक था। और मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, जो कि चाणक्य की सहायता से मौर्य वंश की स्थापना की थी। जनरली फैक्ट ये सब आप जानते रहिएगा। यहाँ पर जो अजातशत्रु दिया है, कनिष्क दिया है, सिमुक दिया है, इसमें से मैं दो का नाम बताता हूँ, तीसरे को आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे वो किस वंश से संबंधित है।
इसमें आपको ये वाला बताना है कि अजातशत्रु किस वंश का संबंधित है, जबकि कनिष्क मैं बताता हूँ कुषाण वंश का है, सिमुक सातवाहन वंश का है। आपको बताना है कि अजातशत्रु किस वंश से संबंधित है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा किस वंश से संबंधित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की पत्नी वह पत्नी कौन थी जिसने उसको सर्वाधिक प्रभावित, उसको प्रभावित किया, मतलब सबसे ज़्यादा प्रभावित किया। हालांकि कई पत्नियां थी उसकी, मतलब जिससे सर्वाधिक उसका लगाव रहा, जिस जिसका प्रभाव अशोक पर सर्वाधिक पड़ा, वो कौन थी? चंडालिका, चारुलता, गौतमी, कारुआकी। सोचें। चलिए आंसर बता दें मैं आपको, यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, कारुआकी। कहा जाता है कि अशोक ने सबसे लास्ट में कारुआकी से शादी किया है, इतिहास, ऐतिहासिक ग्रंथ बताते हैं। कलिंग लड़ाई के बाद कारुआसी, कारुआकी, कलिंग, कलिंग लड़ाई के समय से कारुआकी इनसे मिली थी और कलिंग लड़ाई के बाद ही इन्होंने छोड़ दिया था युद्ध करना। और बहुत सारे राज्य में निर्णय, बहुत सारे प्रथाओं का प्रचलन, बहुत सारी प्रथाओं को बंदीकरण, सारे अशोक ने कारुआकी के से विचार करके किया था, तो बहुत ज़्यादा प्रभाव इनका दिखता है, तो ये आप जानते रहिएगा। बाकी अशोक को चंडालिका, चंडालिका नहीं, कोई पत्नी नहीं थी। दरअसल अशोक ने जब लोगों को मारने के लिए एकदम काली का रूप धारण किया, मतलब जिसको भी चाहते थे मार देते थे, जो भी राज्य चाहते थे छीन लेते थे, तब उनको चंड अशोक कहा जाता था। एक मूवी आई थी, एक मूवी आई थी शाहरुख खान की, the Ashoka, the great Ashoka. आप उसमें देखोगे तो कारुआ की कहानी दिखाई गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यहाँ पर आपका सही हुआ होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता किस प्राकृतिक प्राकृत का प्रयोग किया? अर्धमगधी, शौरसेनी, मगधी, अंगिका। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, अर्धमगधी भाषा। मगधी भाषा नहीं, अर्धमगधी भाषा, मतलब कि मगध की कुछ भाषा कुछ अगल बगल की भाषाओं को मिलकर मिलाकर, हालांकि उन्होंने कई लिपि, ब्राह्मी खरोष्टी लिपियों में भी बहुत सारी चीज़ें लिखवाई थी, उन्होंने अर्धमगधी भाषा में भी बहुत सारी चीज़ें लिखवाई थी। तो यहाँ कह रहा है कि अभिलेखों में एकरूपता, मतलब एकरूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया, मतलब सभी अभिलेखों में एकरूपता लाने के लिए किसको सर्वाधिक उपयोग किया, किस भाषा का, तो वो था अर्धमागधी। तो आशा करते हैं आपका सही हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा? स्वर्णगिरी, तक्षशिला, उज्जैन, वैशाली। सोचें, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप पढ़े होंगे मौर्य वंश तो ये आपसे गलत नहीं होगा।
चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। ऑप्शन बी तक्षशिला, मतलब पाकिस्तान और तच, पाकि, दरअसल जो तक्षशिला है वर्तमान में पाकिस्तान में है। पाकिस्तान और तक्ष, पाकिस्तान में तक्षशिला के आसपास के क्षेत्र में दरअसल बिंदुसार का जो बेटा था, सबसे बड़ा बेटा, उसका नाम सुसीम था, अभी हमने आपको बताया। दूसरे नंबर पे अशोक थे। और अब बात ये थी कि बिंदुसार ने जो है तक्षशिला के क्षेत्र में सुसीम को नियुक्त किया था वहाँ पर प्रशासन करने के लिए, देखरेख करने के लिए। अशोक को नियुक्त किया था उज्जैन में। अब दोनों अपनी अपनी जगह पर प्रशासन कर रहे थे और मेन राजा था बिंदुसार जो कि मगध में था। अब क्या हुआ, तक्षशिला में विद्रोह हो गया जो कि सुसीम से नहीं संभल रहा था वो विद्रोह। तो उस विद्रोह को दबाने के लिए उज्जैन से अशोक को भेजा गया और अशोक जाकर उस विद्रोह को कुचल देते हैं। इसीलिए अशोक की योग्यता बढ़ जाती है, इसीलिए लोग सोचते हैं कि अशोक को ही राजा बनवाया जाए। तो या आप यहाँ याद रखिएगा कि इस विद्रोह को कुचलने के लिए अशोक को भेजा गया था तक्षशिला, इसको आप याद रखेंगे। और उस समय अशोक कहाँ का, कहाँ से सूबेदार था, वो था उज्जैन से। उज्जैन कहाँ है? मध्य प्रदेश में क्षिप्रा नदी के किनारे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी था? सोचे, अशोक, चंद्रगुप्त, गौतम बुद्ध, महावीर। चलिए आंसर बता दें हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर आंसर ए सही होगा, अशोक। अशोक का ही एक अन्य नाम देवानाम प्रियदर्शी मिलता है, इसको आप याद रखिएगा। और अशोक मौर्य वंश के तीसरे राजा थे, आप जान गए। थोड़ा सा यहाँ देख लेते हैं। चंद्रगुप्त जो थे, चंद्रगुप्त जो मौर्य थे, इनका कोई फर्स्ट सेकंड नाम मिलता नहीं, क्योंकि ये एक गुलाम के रूप में इनकी शुरुआत हुई थी चाणक्य के द्वारा। ये जो गौतम बुद्ध हैं, इनका जो पहले नाम था, इनका नाम था सिद्धार्थ, ये तो आप पढ़े होंगे। ये सिद्धार्थ ज्ञान प्राप्ति के बाद बुद्ध कहलाए। महावीर स्वामी का जो बचपन का नाम था वो था वर्धमान, ये भी आप पढ़े होंगे, ध्यान रखिएगा। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे और इनको ही जैन धर्म का वास्तविक तीर्थंकर माना गया है, वार्षिक संस्थापक माना गया है। इन्होंने जैन धर्म में एक चौथा आर्य सत्य जोड़ा था जिसे बोलते थे ब्रह्मचर्य, तो ये भी आप याद रखेंगे। कई चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर जो आंसर था वो ऑप्शन ए सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? मौर्य वंश, गुप्त वंश, कुषाण वंश, कर्ण वंश। सोचें। चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, मौर्य वंश। दरअसल मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ कि जब 16 महाजनपदों का उदय हुआ तो उनमें सबसे जो विख्यात महाजनपद था वो मगध था। और मगध में एक वंश आया, हर्यक वंश। हर्यक वंश को पित्तहंता वंश कहते हैं। हर्यक वंश के अंतिम राजा को मारकर शिशुनाग ने ना शिशुनाग वंश की स्थापना की। शिशुनाग वंश के बाद आता है नंद वंश, और नंद वंश के बाद जिसके अंतिम शासक थे घनानंद, घनानंद की हत्या करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की। मौर्य वंश के पतन के बाद तब शुरू होता है कण्व वंश आता है। कण्व वंश के बाद कुषाण वंश आता है, और कुषाणों के समय में ही, कण्वों के कुषाणों के समय में ही गुप्त वंश चल रहा होता है, लेकिन गुप्त वंश इन सब के बाद में उत्कर्ष पे आता है। तो देखा जाए मौर्य वंश इनमें से सबसे प्राचीन का है, तो इसको आप याद रखिएगा। थोड़ा सा जब आप इतिहास पढ़ें थोड़ा क्रम भी ध्यान रखा करें, कभी-कभी क्रम मिलाने से क्वेश्चन आता है, थोड़ा सा कभी सन नहीं पूछा जाता, लेकिन पूछा जाता है कि अगर आप थोड़ा सा भी सन ध्यान रखो रहोगे तो आप क्रम बता सकते हो कौन पहले था कौन सा बाद में था। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही था। आशा करते हैं आपका सही हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। काफ़ी सरल क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? कौटिल्य अथवा चाणक्य अथवा विष्णुगुप्त किसका प्रधानमंत्री था? चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, अजातशत्रु। चलिए आंसर बताते हैं आपको। अभी तक आपने जितना पढ़ा होगा, जितना सुना होगा, उसके हिसाब से ये क्वेश्चन आपसे कभी नहीं गलत होगा। यहाँ पर आंसर वही जो आप सोच रहे वही है, चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने ही तो, चंद्रगुप्त मौर्य को ही तो राजा बनाया था मगध का चाणक्य ने, तो उसका ही प्रधानमंत्री था, जनरल चीज़ है। लेकिन उसके बाद ये बिंदुसार का भी कुछ समय तक प्रधानमंत्री था, इसको आप याद रखिएगा। अगर मान लो कभी आंसर में चंद्रगुप्त मौर्य नहीं है तो आपको बिंदुसार को खोजना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। कुछ दिन तक था, उसके बाद बिंदुसार इसको हटाकर राधागुप्त को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त करता है, तो आप वो भी नाम याद रखिएगा। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। काफ़ी अच्छा, काफ़ी सरल क्वेश्चन है। कलिंग विजय के बाद अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अंगीकार किया? जनरली आप जानते हो महान अशोक उसी से प्रसिद्ध भी हुआ था। जुडिज्म, बौद्ध, हिंदू, जैन। चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, बौद्ध धर्म। अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था, ये जनरली आप जानते होंगे। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे, जिनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था, और उन्होंने अपने पत्नी और अपने बेटे राहुल को छोड़ दिया था और उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्हें, इन्होंने गृह त्याग किया था। और इन्हें पैंतीस वर्ष की अवस्था में बिहार में इनको बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति होती है। और जैन धर्म तो आप जानते हो कि उसके वास्तविक संस्थापक अभी थोड़ी देर पहले हम आपको बताए थे महावीर स्वामी हैं, जबकि प्रथम संस्थापक जो थे, प्रथम जो तीर्थंकर थे वो थे ऋषभदेव। तो ये भी आप जानते रहेगा। हिंदू धर्म का कोई उत्थान का समय नहीं मिलता है कि कब हुआ था, बस पता चलता है कि बहुत प्राचीन धर्म है हिंदू धर्म। तो जनरली जानते रहिएगा। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। आशा करते हैं कि आपका दस के दसों सही हुआ होगा। कितना सही है कमेंट बॉक्स में नंबर, नंबर जरूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक आप पढ़ते रहें। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।